नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे और आपकी बारहवीं बोर्ड की तैयारियाँ भी जो है काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रही होंगी। और इस ट्वेल्थ बोर्ड प्रैक्टिस सेशन पे जो MEDICO'S POINT Jagdalpur के द्वारा चलाया जा रहा है, जो पूर्णतः निःशुल्क है, और इसके पूर्व भी आपको MEDICO'S POINT Jagdalpur के यूट्यूब चैनल पर फिजिक्स और केमिस्ट्री के जो हैं सारे अध्यायवार जो हैं प्रश्नों का आपको हल कराया गया होगा। ठीक है, आप लोग जो है क्योंकि अभी समय थोड़ा कम है, इस समय को देखते हुए आप लोग जो हैं इस वीडियो को एक घंटा दो घंटे के जो लेक्चर्स हैं जो हैं हर दिन वो लेक्चर्स को आप देखिए और प्रैक्टिस करिए, है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा जो है कोशिश करिए कि आप जो भी पढ़ते हैं उसको लिख कर प्रैक्टिस करिए, है ना, कॉपी में लिख कर प्रैक्टिस करिए। देखिए आप लोग का जो है अभी एक मार्च दो काम स्टार्ट हो जाएगा, तो उसको ध्यान में रखते हुए देखिए किसी भी को याद करने का एक तरीका है, साइंटिफिक तरीका है कि आप जो है उसको मल्टीपल तरीके से याद करिए, मल्टीपल टाइम्स याद करिए, या तो फिर आप जो है एक काम कर सकते हैं, आप जो भी पढ़े हैं उसको जो है कॉपी में लिख लिख कर जो है याद करने का प्रयास करिए। ठीक है, डायग्राम जो है डायग्राम बनाइए। बायोलॉजी में देखो बच्चे, बायोलॉजी में सबसे अच्छा जो है आप डायग्राम को जो है मेमोराइज करके डायग्राम डायग्राम को लेबल करके, है ना, लेबल डायग्राम बनाकर जो है उस वर्णित करिए। ठीक है, वर्णित करने से पहले जैसे कोई भी आपका क्वेश्चंस के तौर पे हम लोग देखते हैं, जैसे हम लोग जेनेटिक्स स्टार्ट कर रहे हैं तो जेनेटिक्स में लघु उत्तरी, दीर्घ उत्तरी प्रश्न है, लघु उत्तरी प्रश्न है, है ना, अति लघु उत्तरी प्रश्न है, तो सबको अटेंड करने का एक अलग तरीका होता है। जैसे दीर्घ उत्तरी प्रश्न है, पाँच नंबर छः नंबर के जो क्वेश्चंस आपको जो है एग्जाम में दिखेंगे, तो उसमें कैसे करना है, उसमें सबसे पहले प्रस्तावना आपको लिखना है, है ना, इंट्रोडक्शन लिखेंगे किसी भी चीज़ का। जैसे आपको पीछे जो है दिख रहा होगा कि वॉटसन एंड क्रिक का जो है डीएनए मॉडल का संरचना का वर्णन कीजिए, तो फिर कहीं ना कहीं जो है हमको वॉटसन एंड क्रिक के बारे में बताना पड़ेगा कि इनका क्या योगदान रहा इस डीएनए मॉडल पे, डबल हेलिकल मॉडल क्या है, क्या डीएनए जो है अनुवांशिक पदार्थ के रूप में कार्य करता है, और क्या डीएनए जो है डीएनए आरएनए जो है किस चीज़ के पदार्थ हैं, किस चीज़ से मिलकर बने हुए हैं, क्या ये न्यूक्लिक एसिड है, प्रोटीन है, वसा है, कार्बोहाइड्रेट है, ये सारे चीज़ हैं हमको समझ में आना चाहिए। ठीक है, तो देखते हैं बच्चे, देखो ये क्वेश्चंस हैं आपको आया है टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी पे आया है, ये क्वेश्चंस आया है, है ना, आपको छत्तीसगढ़ जो आपका एग्जामिनेशन था उसमें 2020 20 में क्वेश्चन है, सेट बी और सी में आया है। अगेन ये क्वेश्चन बेटा ये आपको आया है 2022 पे आया है, सेट ए बी और सी ये तीनों सेट में आया है। अगेन जो है अगर इस क्वेश्चन का स्वरूप जो है अगर बदल गया वो किस तरीके से हो सकता है, ये भी जो है हम जो है यहाँ पर आपको बता रहे हैं। वॉटसन और क्रिक के डीएनए मॉडल का विवरण दीजिए, एज इट इज है। अगर इसका और जो है और स्वरूप अगर बदला गया तो मनुष्य में आनुवांशिकता हेतु उत्तरदायी नाभिकीय अम्ल कौन सा है, इसकी संरचना का चित्र बनाकर वर्णन कीजिए। देखिए बेटा, मनुष्य में अनुवांशिकता के लिए जेनेटिक्स, अनुवांशिकता का मतलब क्या है? अनुवांशिकता का सीधा साधा मतलब है कि जो भी लक्षण है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जो है ट्रांसफर किस तरीके से हो रही है, यह जो है उसकी अनुवांशिकता कहलाती है, है ना। जेनेटिक्स जो है, अगर हम लोग जेनेटिक्स में बात करें, जेनेटिक्स में जो है अगर एक generation, one generation to another generation में किस तरीके से करेक्टर्स जो है स्थानांतरित हो रहे हैं, ट्रांसफर हो रहे हैं, है ना, इस चीज़ की हम लोग जो है इस पे हम लोग बात करेंगे। तो देखिए बेटा, एक चीज़ इसमें हम लोग, मैं आपको स्पष्ट करना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये जो क्लासेस हैं सिर्फ ट्वेल्थ बोर्ड के लिए है, ट्वेल्थ बोर्ड जीव विज्ञान की क्लासेस है। इस पे ये NEET जो है ये NEET के लिए अप्लाई नहीं होता, NEET यूजी के लिए बिल्कुल अप्लाई नहीं होता, ठीक है, है ना। NEET यूजी के लिए अलग से हम लोग जो है बायोलॉजी की क्लासेस जो है लाइव क्लासेस, अगेन जो रिकॉर्डेड क्लासेस आपको जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मनुष्य में अनुवांशिकता हेतु उत्तरदायी नाभिकीय अम्ल कौन सा है, इसकी संरचना का चित्र बनाकर वर्णन कीजिए। तो अनुवांशिकता के लिए उत्तरदायी कौन सा नाभिकीय अम्ल है? न्यूक्लिक एसिड की बात कर रहा है बेटा, नाभिकीय अम्ल न्यूक्लिक एसिड। तो बेटा ये न्यूक्लिक एसिड जो है, न्यूक्लिक एसिड्स क्या क्या हो सकते हैं? ये क्या हो सकते हैं? डीएनए हो सकते हैं, ये आरएनए भी हो सकते हैं, ठीक है, है ना। तो न्यूक्लिक एसिड्स, एक्चुअली में न्यूक्लिक एसिड्स की अगर हम लोग बात करें तो जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, न्यूक्लियोटाइड बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर क्या बनता है? यह हमारा न्यूक्लिक एसिड बनता है। न्यूक्लियोटाइड्स क्या होते हैं, यह चीज़ें जो हैं हम लोग सारे चीज़ें धीरे धीरे सब वर्णन करेंगे, ठीक है। जैसे न्यूक्लिक एसिड्स जो है, न्यूक्लिक एसिड नाभिकीय अम्ल, नाभिकीय अम्ल न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड जो है कैसे है? न्यूक्लियोटाइड्स, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स से मिलकर बना होता है, है ना, ठीक है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स बोल सकते हैं, ठीक है। अगेन ये न्यूक्लियोटाइड्स जो होते हैं क्या हो सकते हैं? ये हो सकते हैं डीएनए हो सकते हैं या आरएनए हो सकते हैं। देखिए बेटा, देखिए डीएनए कैसे बात करते हैं, डीएनए, ठीक है। तो ये डीएनए जो है कैसा है? तो बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना है, है ना। तो अगेन जो है ये न्यूक्लियोटाइड जो होता है, न्यूक्लियोटाइड्स ये जो है किससे मिलकर बना होता है? अगेन ये न्यूक्लियोटाइड जो है बेटा आपका nucleoside and H three P O four phosphoric अम्ल से मिलकर बना होता है, ठीक है, है ना। न्यूक्लियोसाइड्स की बात करें तो न्यूक्लियोसाइड्स जो है अगेन जो है किससे मिलकर बना होता है? Nitrogenous base, nitrogenous base, nitrogen युक्त क्षार, किससे? नाइट्रोजन युक्त क्षार और शर्करा, है ना, ठीक है, शर्करा या शुगर से मिलकर बना है, ठीक है। नाइट्रोजनस बेस कैसा होता है अगर हम लोग बात करें नाइट्रोजनस बेस, नाइट्रोजनस बेस क्या क्या हो सकते हैं? नाइट्रोजनस बेस बेटा क्या क्या हो सकते हैं? पहला होता है प्यूरिन, ठीक है, अगेन पायरिमिडिन, ठीक है। प्यूरिन क्या क्या हो सकता है? प्यूरिन जो है, प्यूरिन में क्या क्या आते हैं? एडिनिन, गुआनिन, ठीक है। पायरिमिडिन में क्या हो सकता है? साइटोसिन, थाइमिन, यूरेसिल, ठीक है। मैं इसको अगेन अगर आ, फिर से मैं डिस्क्राइब कर दूंगा सारी चीज़ों को, फिर से मैं एक बार बता दूंगा, लेकिन ये जो है एक ब्रीफ जो है हमको समझ में आना चाहिए कि एग्जामिनर जो है क्या पूछना चाह रहा है क्वेश्चंस में, किस तरीके से उसकी भावना है कि वो पूछना क्या चाह रहा है, है ना। कभी-कभी क्या होता है कि हमको जो है कुछ और रहता है और कुछ हम लिख के कुछ और आगे रहते हैं। अभी आप लोग ने देखा होगा, है ना, कि एक ट्वेल्थ फेल एक मूवी आई थी, है ना, आईपीएस मनोज कुमार की, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ था, उसमें एक एसे का पेपर होता है, ऑप्शनल पेपर, है ना, उसमें जो है ने कुछ और पूछा गया था और कुछ और लिख के आ गया था, है ना, ठीक है। तो ये काफ़ी दिलचस्प कहानी है और काफ़ी रोचक है और मोटिवेशनल है, ठीक है। आप लोग भी देखिए, ऐसी पिक्चर जो है जो काफ़ी सीखने के लिए होती है जीवन में और काफ़ी कुछ चीज़ बता देती है, क्योंकि इस परिस्थितियों से जो चिर परिचित होकर इस जो चलचित्र में, है ना, आपको जो है एक मूवी के माध्यम से यह बताना, किसी का जीवन परिचय को बताना और किस तरीके से ये जीवन उनका कष्टमय तरीके से उन्होंने अपना, है ना, आटा चक्की में उन्होंने जो है काम किया, है ना, फिर उन्होंने स्वीपर एज ए स्वीपर काम किया, फिर उन्होंने जो है लाइब्रेरी में काम किया, ठीक है। काफ़ी दुखदाई और परिश्रम भरा जो है संघर्षपूर्ण उनका जीवन रहा और इतने संघर्षपूर्ण जीवन होने के बावजूद भी, इतने संघर्ष जीवन में होने के बावजूद भी जो है हमको क्या हुआ है ना, वो आईपीएस बन गए, ठीक है, ठीक है, मनोज कुमार जो है आईपीएस बन गए। इतनी बड़ी बात है, यहाँ से हमको सीखने का, जीवन में इसको आत्मसात करने का बहुत ही अच्छा जो एग्जाम्पल है, उदाहरण है। ऐसी मूवियाँ जो है बहुत कम बनती है, ऐसी मूवीज जो है बहुत कम बनती है बेटा, है ना। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग जो है वॉटसन एंड क्रिक के डीएनए मॉडल की संरचना का वर्णन कीजिए, ये इस पे हम लोग बात करते हैं। तो डीएनए का हम लोग संरचना किस तरीके से वॉटसन एंड क्रिक ने ये डीएनए का संरचना के बारे में बताया था, तो ये हम लोग बात करते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय हम लोग इसमें नहीं लेते, ठीक है, क्योंकि हमारी पहली क्लास है आज यहाँ पर, है ना। तो ये देखिए, कोई भी बायोलॉजी जो है एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें डायग्राम जो है सबसे ज़्यादा बहुत ज़रूरी होता है। उसी डायग्राम को लेबल डायग्राम है ना, उसको जो है रेखांकित कर कर जो है आप जो है उसी को कैसे करेंगे, शब्दों में, अपने शब्दों में आप उसको लिख सकते हैं, व्याख्या कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो देखिए, मैंने एक चीज़ बोला था कि बहुत सारे है ना जो डीएनए है, डीएनए है, है ना, वो कैसे बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, पहला चीज। ठीक है। और न्यूक्लियोटाइड जो है बहुत सारे न्यूक्लियोसाइड एवं जो फास्फोरिक अम्ल है उससे मिलकर बना होता है। और जो न्यूक्लियोसाइड जो है अगेन जो है वो नाइट्रोजन युक्त क्षार एवं शर्करा से मिलकर बना होता है। एवं नाइट्रोजन युक्त क्षार जो होता है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्यूरिन, एक होता है पायरिमिडिन, है ना। और शर्करा जो है अगेन दो प्रकार के होते हैं, एक जो होता है डी ऑक्सीराइबोज शर्करा, दूसरा राइबोज शर्करा। तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा आप नाम से ही समझ रहे हो, डीऑक्सीराइबोज शर्करा मतलब आप समझ सकते हैं ये कहीं ना कहीं डीएनए की बात कर रहा है, राइबोज शर्करा मतलब आरएनए की बात कर रहा है। तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड डीएनए है ना, और राइबोन्यूक्लिक एसिड मतलब ऐसा न्यूक्लिक एसिड जिसमें राइबोज शुगर लगा है, राइबो आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड्स, और ऐसा न्यूक्लिक एसिड जिसमें डीऑक्सी शुगर है ना, राइबो शुगर लगा है, तो वो डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड्स। ठीक है, चलिए तो देखिए वॉटसन एंड क्रिक का जो मॉडल था डीएनए जो मॉडल था ये बिल्कुल वैसे ही था, है ना। देखिए सबसे पहले जो है ये राइट हैंडेड था, दाईं और दक्षिणावर्ती राइट हैंडेड जो है इसकी दिशा थी, है ना। दूसरी बात जो है यह जो है इसमें जो एक कुंडली के बीच की, एक कुंडली की जो बीच जो है, एक कुंडली होता है, हेलिक्स बोलते हैं जिसको, है ना, हेलिक्स, वो उसके बीच की जो दूरी है वो क्या कहलाती है, पिच कहलाती है। पिच क्या कहलाती है, पिच। देखिए आप हिं, इंग्लिश हिंदी की चीज़ें जो हैं, इंग्लिश की चीज़ें जो हैं हिंदी में भी अगर आप कर सकते हैं तो उसको लेटिन भाषा में कंसीडर्ड किया जाता है। कभी बड़े बड़े एग्जाम्स में जब जैसे कि यूपीएससी के एग्जाम्स में मेंस जब लिखा जाता है तो बहुत सारे चीज़ जैसे एंथ्रोपोलॉजी जो है ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में आप लेंगे तो उस पर जो है बहुत सारी चीज़ें जो हैं कैसे रहती है वो आ, आपका टेक्निकल रहती है है ना, टेक्निकल रहती है। अगेन जो है टेक्निकल के अलावा जो है उसको हम लोग जो हिंदी में कैसे लिखें, हिंदी माध्यम के छात्र जो हैं उसको किस तरीके से परिभाषित कर सके, तो ये एक बहुत बड़ा जो है चुनौती वाला विषय रहता है, ठीक है। तो उस दौरान जो है हम लोग जो है वो इंग्लिश की चीज़ों को हिंदी में लिख दे तो वो एक लेटिन टर्म्स के तौर पर उसे जो है माना जाता है और वो बिल्कुल सही रहता है, ठीक है। तो उसको हम लोग जो है कंसिडर करते हैं एग्जाम पे। तो देखिए तो एक पीच जो होता है, एक जो है एक घुमाव होती है, एक बार जब घूमती है कौन, डीएनए का दो स्ट्रैंड, दो लड़ियां जब आपस में दो लड़ियां जो है एक बार जब घूमती हैं तो उसको एक कुंडलिनी या एक हेलिक्स के नाम से जानते हैं। हेलिक्स एक बार घूमी, ठीक है। तो यह जो हेलिक्स जो है एक पिच कहलाता है। यह एक पिच की दूरी जो, जो दूरी है, है ना, वो कैसे होती है, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है, है ना, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन्ग होती है। अगर इसको नैनोमीटर में हम लोग लें तो थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर होती है, ठीक है, नैनोमीटर दस की घात माइनस नौ, ठीक है, है ना। अगेन जो है दो नाइट्रोजनस बेस, देखिए ये लड़ियां हैं, है ना। देखिए इसको हम लोग जो है यहाँ पर हम लोग बना के देखते हैं, है ना। जैसे कि ये एक लड़ी है, अगेन ये एक लड़ी है, ठीक है, है ना। ये लड़ी की अंतिम सिरा थ्री डैश है, इस लड़ी का अंतिम सिरा फाइव डैश है। जस्ट इसके अपोजिट जो है फाइव डैश है और इसका अपोजिट जो है जस्ट इसका अंतिम सिरा जो है, है ना, थ्री डैश है। ये फाइव डैश, ये थ्री डैश आखिर क्यों हुआ?
है ना। तो हम लोग देखेंगे इसके आणविक संरचनाओं को हम लोग देखते हुए हम लोग बताएंगे कि ये थ्री डैश क्यों हुआ, फाइव डैश क्यों हुआ, ठीक है। तो अगर मान के चलिए थ्री एक जो डीएनए की लड़ी जो है three dash to five dash है, तो दूसरी जो होती है उसके संपूरक होती है, प्रति समानांतर होती है। संपूरकता का सिद्धांत यह कहता है कि अगर एक लड़ी है, एक डीएनए की एक सिंग एक लड़ी जिसका नाम है three dash to five dash है, तो जो इसकी ऑपोजिट जो लड़ी होगी वो five dash to three dash होगी, ठीक है। और इस पर लगे इस पर लगे हुए नाइट्रोजनस क्षार का जो क्रम है, जैसे three dash to five dash nitrogenous क्षारों का क्रम है, वो five dash to three dash पर इसके जस्ट प्रति समानांतर में उपस्थित जो लड़ी है उसमें उपस्थित नाइट्रोजनस बेस जो होता है उस पर नाइट्रोजन का जो नाइट्रोजनस बेस जितने भी होंगे वो उसके कैसे होंगे, संपूरक होंगे, कॉम्प्लीमेंट्री। तो कॉम्प्लीमेंट्री थ्योरीज जो होता है ये है, इस पे हम लोग भी बात करेंगे। अगेन जो है देखिए ये दो लड़ी जो है आपस में, जैसे कि adenine guanine, adenine thymine guanine cytosine, adenine thymine guanine cytosine. यहाँ पर जस्ट इसका उल्टा क्या होगा, एडेनिन के साथ कौन जुड़ता है, थाइमीन, है ना। थाइमीन के साथ कौन जुड़ता है, एडेनिन। तो एडेनिन के साथ थाइमीन किस कितने बॉन्ड से जुड़ता है, डबल बॉन्ड के साथ। ये डबल बॉन्ड कौन सा होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या, हाइड्रोजन बंध, क्या हाइड्रोजन बंध से मिलकर जुड़ता है ना। थाइमीन के साथ एडेनिन जो है, है ना, ये भी डबल बॉन्ड से जुड़ रहा है। ग्वानिन के साथ साइटोसिन जो है ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ता है, और साइटोसिन के साथ गाइनिन जो है ये भी ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ता है। तो ये जो है हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ता है। तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड जो है ये जो डीएनए का डबल हेलिकल मॉडल को जो है क्या प्रदान करता है, स्थायित्व प्रदान करता है, है ना, आपस में शेप बनाए रखता है, है ना। नहीं तो जो है three dash to five, three dash to five dash वाला जो है स्ट्रैंड जो है दूसरे ऑपोजिट स्ट्रैंड से कैसे जुड़ा रहेगा, ये इधर से उधर नहीं चले जाएंगे, है ना। तो आपस में प्रति समानांतर संपूरकता जो है ये जो है किसके कारण जो हो रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण ही हो रहा है, ठीक है। तो जैसे ये आपस में जुड़े रहते हैं, ये ग्वानिन जो है साइटोसिन, साइटोसिन है ग्वानिन से जुड़ता है। हमेशा याद रखना एक चार गाफ का नियम होता है, क्या, चार गाफ, चार गाफ का नियम होता है। चार गाफ का नियम यह कहता है कि एडिनिन, एडिनिन को ए से दर्शाते हैं, कैपिटल ए से। एडिनिन हमेशा थाइमिन के साथ कितने बॉन्ड से जुड़ता है, डबल बॉन्ड से। और ग्वानिन जो है साइटोसिन के साथ कितने बॉन्ड से जुड़ता है, ट्रिपल बॉन्ड से। ये चार गाफ का रूल है, ठीक है, ये चार गाफ का रूल है। जैसे हम लोग देखें, है ना, ये एडिनिन जो है थाइमिन के साथ कैसे जुड़ रहा है, डबल बॉन्ड से। ये किस टाइप का बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बंध, हाइड्रोजन बंध, ठीक है। जैसे हम लोग जो है इसको मॉलिक्यूलर बेसिस पे हम लोग अगर बात करें तो किस तरीके से होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो चारगाफ का रोल जो है सबसे पहले हम लोग को समझ में आना चाहिए है, एडेनिन थाइमिन से डबल बॉन्ड से जुड़ रहा है, ग्वानिन साइटोसिन से ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ रहा है, ट्रिपल बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ रहा है, ठीक है। तो जो ये देखिए एक बार जब है कुंडलन होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीएनए एक बार डीएनए एक बार जब घूमती है और कुंडलिनी बनाती है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीच का नाम देते हैं। क्या बोलते हैं, पीच, ठीक है। ये पीच जो है कितना होता है, 3.4 नैनोमीटर, है ना। अगर इसको एंगस्ट्रॉन्ग में हम लोग बोलेंगे एक पीच एक घुमाव जो है, है ना, एक घूर्णन का जो है कुंडलन क्या होता है वो 34 एंगस्ट्रॉन्ग भी हम लोग इसको ले सकते हैं, ठीक है। तो किसी को दिक्कत कुछ, ठीक है, है ना। अगेन जो है देखिए दो नाइट्रोजनस बेस के बीच की दूरी, है ना, अब कितना होगा, देखिए अगर हम लोग बात करें नैनोमीटर में 0.34 नैनोमीटर या फिर इसको हम लोग 3.4 एंगस्ट्रॉन्ग हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। इस इसका डायग्राम अच्छे से बनाएंगे आप लोग एग्जाम पे, है ना। सब चीज़ों को आपको वर्णन करना है। देखिए एक गुण घूर्णन जो होता है उसको क्या बोलते हैं, एक बार जब है ट्विस्ट होने के बाद जो है, है ना, यह डीएनए का एक छोर, है ना, डीएनए का जो घूर्णन का एक छोर और दूसरा घूर्णन का एक छोर, यह जो है एक पूरा एक पीच कहलाएगा, है ना, हेलिक्स बोलते हैं जिसको, ठीक है। यह पीच कितना होता है, 34 एंगस्ट्रॉन्ग या 3.4 नैनोमीटर। अगेन जो होता है इस एक पीच में कितने नाइट्रोजनस बेस उपस्थित होंगे, तो यह एक पीच में टोटल कितने नाइट्रोजनस बेस, 10, है ना, नाइट्रोजनस बेस, नाइट्रोजनस बेस उपस्थित होंगे, 10 नाइट्रोजनस बेस उपस्थित होंगे, नाइट्रोजन युक्त क्षार जो है उपस्थित होंगे, ठीक है। अगेन हम लोग अगर बात करें कि देखिए, अगेन हम लोग बात करें कि ये दो नाइट्रोजनस जो बेस होते हैं, 10 नाइट्रोजनस बेस है, तो नाइट्रोजनस बेस पेयर होते हैं, उनके दो बीच की दूरी जो है वो कितनी होती है, thirty four three point four angstrom या पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर, ठीक है। यहाँ तक हो गई बात, ठीक है। देखिए बेटा ये धुर उत्तरी प्रश्न है, हमको यहाँ पे समझना पड़ेगा, है ना। क्लासेस थोड़ी सी लंबी होती है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर जो है हम लोग को ये ये चीज़ें जो है आपको थोड़ा सा NEET में भी आपको फ़ायदा देगा। मैं बताऊंगा NEET में कौन सा क्वेश्चन आता है। जैसे एक पीच जो है, है ना, एक पीच क्या होता है, कितना उसका लेंथ कितना होता है, ठीक है, है ना। अब देखिए दूसरा चीज़ है इसका डायमीटर, है ना, डायमीटर मतलब इसकी, है ना, व्यास कितना है बेटा, इसका व्यास होता है ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग। कितना होता है, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है।
है ना, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम। तो और अगेन जो है हम लोग बात करेंगे इस पर जो है प्रोटीन्स भी होते हैं, है ना। इस पर जो है प्रोटीन्स जो होते हैं जिसको बोलते हैं हिस्टोन प्रोटीन। क्या नाम है? हिस्टोन प्रोटीन। हिस्टोन प्रोटीन भी इससे संतृप्त होते हैं, है ना। इसमें दो टाइप के ग्रुप्स पाई जाती हैं। तो सबसे बड़ी ग्रुप होती है उसको बोलते हैं मेजर ग्रुप, मेजर ग्रुप, ठीक है। और छोटी ग्रुप होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? माइनर ग्रुप, माइनर ग्रुप, ठीक है। मतलब दीर्घ खांच, लघु खांच, ठीक है। अब इसका मॉलिक्यूलर बेसिस पे हम लोग बात करते हैं, ठीक है। मॉलिक्यूलर बेसिस पे जो है इस तरीके से है, देखिए, है ना। एडिनिन जो है, है ना, ये शुगर के साथ पांच कार्बन युक्त शुगर होता है, है ना, के साथ जुड़ता है कौन से बॉन्ड के साथ? एक बॉन्ड होता है उसके साथ, यहाँ पर जो है इसको बोलते हैं एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बोलते हैं, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, क्या बोलते हैं? एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ठीक है। तो एडिनिन जो है शुगर के साथ जो है किससे कैसे जुड़ा? एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के साथ जुड़ा। और हम लोग जानते हैं कि शुगर और आ, आपका जो नाइट्रोजनस बेस मिलकर क्या बनाता है? न्यूक्लियोसाइड। क्या बनाता है? न्यूक्लियोसाइड। मैंने अभी बताया था ना कुछ देर पहले, मैंने बात की थी, है ना। न्यूक्लियोटाइड जो है आपका न्यूक्लियोसाइड और फास्फोरिक अम्ल से मिलकर बनता है, और न्यूक्लियोसाइड जो है आपका किससे मिलकर बनता है? नाइट्रोजन, नाइट्रोजन युक्त क्षार एवं शर्करा से मिलकर बनता है, जिसको न्यूक्लियोटाइड कहते हैं, ठीक है। और जो आपका नाइट्रोजन, नाइट्रोजन युक्त जो क्षार होता है वो प्यूरिन और पायरिमिडिन से मिलकर बनता है। प्यूरिन में क्या होता है? एडिनिन होता है और ग्वानिन होता है। और पायरिमिडिन में क्या हो सकता है? थाइमिन हो सकता है, यूरेसिल हो सकता है, साइटोसिन हो सकता है, ठीक है। तो देखिए ये एडिनिन जो होता है किसके साथ जुड़ा है? ये शुगर के साथ जुड़ा है, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। अगेन जो है जो शुगर जो है फास्फोरस से जो है, ये फास्फोरिक अम्ल का फास्फोरस है P O four right three ions, है ना। ये किससे जुड़ा होता है? आपका फॉस्फेट बॉन्ड से जुड़ा होता है, ठीक है, फॉस्फो एस्टर बॉन्ड से जुड़ा होता है, ठीक है। तो ये किस तरी, किस तरीके के बॉन्ड से जुड़ा होता है? वो फॉस्फो एस्टर बॉन्ड से जुड़ा होता है, ठीक है। फॉस्फो को फॉस्फो लिख सकते हैं आप लोग, फॉस्फो एस्टर बंध बॉन्ड को बंध लिख सकते हैं, ठीक है, है ना। इस तरीके से हम लोग को जो है ये स्ट्रक्चर्स को बनाना पड़ेगा। तो देखिए, है ना, ये आपका जैसे कि इस स्ट्रक्चर को हम लोग जो है किस तरीके से बना सकते हैं। जैसे ये आपका है ना, मैं चार उस पर हम लोग बात करते हैं, है ना। यहाँ पर जुड़ा है एडेनिन, है ना, ये थाइमिन का स्ट्रक्चर है, है ना। अगेन यहाँ पर जो है नाइट्रोजन आपका शुगर जो होता है, ये शुगर है, एस फॉर शुगर, है ना, ठीक है, डीऑक्सी राइबोज शुगर, ठीक है। यहाँ से फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, phosphorus P O four thrice, ठीक है। अगेन जो है यहाँ पर फास्फोरस, फास्फोरस जुड़ा रहा है, पी ओ फोर थ्राइस, है ना, थ्री आयंस, थ्राइस नहीं, ठीक है। अगेन जो है हम लोग इसकी बात करें तो ये स्ट्रक्चर जो है तरीके से यहाँ पे ग्वानिन है, यहाँ पर ग्वानिन के साथ क्या होता है, साइटोसिन होता है। यह जो है एक शुगर जो है ये इस यहाँ पर फॉस्फेट है, यहाँ पर आपस ये जुड़ गया, है ना, दो फोर थ्री आयन, ठीक है। और तरीके से, ठीक है। तो देखिए एडेनिन थाइमिन के साथ डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ता है और ग्वानिन साइटोसिन के साथ ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ता है, ठीक है। अब इस पे हम लोग और बात करें कि ये थ्री डैश के हुआ क्योंकि शुगर के तीसरे नंबर के हाइड्रोक्सिल आयन पे, तीसरे नंबर के हाइड्रोक्सिल आयन कैसे होते हैं, फ्री रहते हैं। हाइड्रोक्सिल ग्रुप कैसे होंगे, फ्री रहते हैं, और तीसरे नंबर के, इसलिए जो है इसको थ्री डैश अपन किए। अगन जो है हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, यह जो है जैसे हम लोग किए one two three four five, तो यहाँ पर जो है एक दूसरा एंड जो है फाइव डैश क्यों हुआ, तो देखिए ये शुगर जो है, sugar one two three four five, तो ये पांचवें नंबर का जो है, है ना, फोर, है ना, वन टू थ्री फोर, है ना, तो यहाँ पर जो है C H two O H, ये पांचवें नंबर का जो कार्बन है, है ना, वो कैसा है, उस पर जो है कौन सा ग्रुप लगा है, फॉस्फेट ग्रुप लगा है। कौन सा ग्रुप लगा है, phosphate, P O C O four आयंस। ये फॉस्फेट ग्रुप जो होता है क्या होता है, मुक्त होता है, इंड जो होता है, या किसी से फॉस्फेट ग्रुप आगे जुड़ा नहीं है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फाइव इंड, है ना। पांचवा जो है सिरे का डीएनए का एक सिरे का पांचवा इंड, पांचवा छोर, थ्री डैश। तो three five dash, three dash में क्या है, जो शुगर का क्या होगा, है ना, शुगर का न्यूक्लियोसाइड का जो ओ एच ग्रुप है, तीसरे नंबर का हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है वो कैसा है, मुक्त है, फ्री है, किसी से नहीं जुड़ा है। वैसे ही जो है इसी डीएनए चैन पे बात करें तो शुगर के पांचवें नंबर के कार्बन का पर उपस्थित जो फास्फेट ग्रुप होता है वो कैसा होगा, मुक्त होगा, फ्री होगा, है ना। तो वो फाइव डैश कहलाएगा क्योंकि पांचवें नंबर पर है। अगेन जो है यहाँ पर भी वैसा ही है, थ्री डैश है ना, और यहाँ पर सॉरी फाइव डैश पांचवें नंबर के कार्बन जो है फास्फेट ग्रुप फ्री रहेगा और तीसरे नंबर के कार्बन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है वो फ्री रहेगा, तो three dash to five dash. तो ऐसे इस तरीके से चीज़ें ऐसा होती है, ठीक है। तो थोड़ा सा समझ में आया, यहाँ पर बात जो है थोड़ी क्लिष्ट हो गई, मैं इसको और अगेन जो है नेक्स्ट लेक्चर में जो है सारा इसको फिर से एक बार डिस्क्राइब कर दूँ, ठीक है। तो इसको लिख लीजिए, है ना, सब एक साथ हो गया, जब शुरुआत में है तो उस समय आप देख लेंगे, है ना। चलिए अब जितनी सारी चीज़ें बताया हूँ तो हम लोग डिस्क्राइब करते हैं कैसे। देखिए पहला चीज, डीऑक्सीराइबोज, डीऑक्सीराइबोज नामक पेंटोज शर्करा युक्त न्यूक्लिक एसिड, है ना, डीऑक्सीराइबोज नामक पेंटोज शर्करा, है ना, इसी की बात कर रहे हैं। कैसे डीऑक्सीराइबोज शुगर कैसे, ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पहला नंबर का कार्बन है, पहले नंबर का कार्बन या सेकंड नंबर का कार्बन, थर्ड नंबर का, फोर्थ नंबर का कार्बन, और ये एच टू एच, ये पांचवें नंबर का कार्बन। इस पे तीसरे नंबर पर जो है कार्बन पर ओ एच ग्रुप है, है ना, और जस्ट जो है सेकंड नंबर पर जो है क्या होता है, ओ एच ग्रुप यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। तो अगर यहाँ पर जस्ट सेकंड नंबर के कार्बन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, राइबोज शुगर। क्या बोलते हैं, राइबोज। अगेन जो है यहाँ पर जो है अगर जो है सेकंड नंबर पे कार्बन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप नहीं होगा तो क्या निकल गया यहाँ से, ऑक्सीजन बाहर निकल गया। ऑक्सीजन का बाहर निकलना डीऑक्सी जो है राइबोस कहलाएगा, डीऑक्सी ऑक्सीजनेशन कहलाएगा, डीऑक्सीकरण कहलाएगा, ठीक है। तो इसी कारण जो है इस प्रकार का राइबोस जो है डीऑक्सी राइबोस कहलाएगा। तो इस टाइप का पेंटोज शर्करा देखो पांच नंबर कार्बन वाले हैं, है ना। न्यूक्लिक अम्ल को डीऑक्सी राइबोस न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं, इसका नाम है डीएनए, ठीक है। वॉटसन एंड क्रिक ने 1953 पर इसके बारे में बताया, डीएनए की संरचना को प्रदर्शित किया। विल्किंस ने क्या किया, विल्किंस नामक वैज्ञानिक ने आ, के साथ मिलकर जो है डीएनए का मॉलिक्यूल्स में, है ना, जो नाइट्रोजनस बेस का किस प्रकार का डीएनए बेस सीक्वेंस के बारे में इन्होंने बताया और बताया कि ये डीएनए जो है एक डबल हेलिकल मॉडल है, डबल हेलिकल मॉडल है, है ना, ठीक है। और उसके साथ जो है कुछ निम्नलिखित बातों को बताया। तो क्या है वो निम्नलिखित बातें? तो प्रत्येक डीएनए अणु दो कुंडलित पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं के समानांतर रूप से सर्पिल क्रम में लिपटने से बनता है। यही चीज बोल रहे हैं, ये देखिए, है ना, मैंने बताया ना आपको, मैं इस चीज को बताऊंगा। प्रत्येक डीएनए अणु दो कुंडलित, ये हेलिकल्स है, कुंडलित, है ना, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, तो बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बनता है। मैंने बताया था ना, डीएनए जो है कैसे बनता है, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से, है ना, न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है। तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का समानांतर रूप से सर्पिल क्रम में लिपटने से बनता है। चलिए ठीक है, ठीक है, है ना। ये कैसे है, ये दक्षिणावर्ती घूमता है, कैसे होता है, राइट हैंडेड, राइट हैंड के साइड में ये घूमता है, सर्पिल घूमता है ना ये, है ना। और क्या है, कुंडलिनी बनाता है, ठीक है। और एक दूसरे के क्या है, समानांतर है। हाँ, समानांतर के अलावा है एक दूसरे के कैसे हैं, प्रति समानांतर है, ठीक है, प्रति समानांतर है, ठीक है। तो देखिए जैसे एडेनिन के साथ थायमिन, ग्वानिन के साथ साइटोसिन, एडेनिन के साथ थायमिन डबल बॉन्ड से जुड़ता है, ग्वानिन के साथ साइटोसिन ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ता है, एडेनिन के साथ थायमिन जो है डबल बॉन्ड से, ग्वानिन के साथ साइटोसिन ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ता है। तो इस तरीके से ये अपनी संरचनाओं को मेंटेन करके रखते हैं। इन दोनों अभिक्रिया, दोनों श्रृंखलाओं और अर्थात कुंडलियों का व्यास जो होता है कितना, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग होता है। बताया था ना मैंने, ये व्यास की बात कर रहा है, कितना, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसा बना दिए, है ना, एक बना दिए three dash two five dash, five dash two three dash, एक दूसरे के प्रति समानांतर, कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है, संपूरक है, ठीक है। और कैसे है ये, कैसे है, आ, का व्यास कैसे है, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग। चलिए।
ये बात भी हम लोग पहले जान गए थे। दूसरी बात है कि डीएनए अणु की इकाई न्यूक्लियोटाइड होती है। हाँ, डीएनए अणु की इकाई जो है न्यूक्लियोटाइड होती है, मैंने बताया ना। डीएनए जो होता है बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, न्यूक्लियोटाइड का चयन होता है। प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड एक नाइट्रोजन क्षार, डीऑक्सीराइबोज शुगर और फॉस्फोरिक एसिड का बना होता है। हाँ, न्यूक्लियोटाइड जो होता है, देखिए, है ना, मैंने बताया था ना, न्यूक्लियोसाइड है ना, और S H three P O four है ना, फास्फोरिक अम्ल, क्या बोलते हैं, फास्फोरिक अम्ल, फास्फोरिक अम्ल से मिलकर बनता है, फास्फोरिक अम्ल से मिलकर बनता है। और न्यूक्लियोसाइड जो होता है नाइट्रोजन युक्त, नाइट्रोजन युक्त क्षार एवं शर्करा, शर्करा से मिलकर बना होता है, है ना, यही चीज को लिखा हुआ है। तो डीएनए जो है बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, और एक न्यूक्लियोटाइड को हम लोग निकाले तो वो न्यूक्लियोसाइड और फास्फोरिक अम्ल से मिलता है। न्यूक्लियोसाइड जो है वो किससे मिलकर बना होता है, नाइट्रोजन युक्त क्षार और डीऑक्सी राइबोस शुगर से मिलकर बनता है, बिल्कुल ये देखिए, है ना, और एवं एक फास्फोरिक अम्ल का बना होता है। तीसरा पॉइंट है, दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला आपस में नाइट्रोजन क्षार के बीच, आपस में नाइट्रोजन क्षार के बीच हाइड्रोजन बंध के बनने से जुड़ी रहती है। मैंने बिल्कुल बताया था ना, दोनों चैन जो है आपस में किससे जुड़ी है, नाइट्रोजन युक्त क्षार जो होते हैं, जैसे नाइट्रोजन युक्त क्षार क्या होता है, एडिनिन होता है, क्या होता है, देखो प्यूरिन इसका जो है ये प्यूरिन और पायरिमिडिन में विभाजित होते हैं, प्यूरिन और पायरिमिडिन में विभाजित होते हैं। प्यूरिन जो होता है वो होता है एडिनिन, एडिनिन और गुआनिन, है ना। प्यूरिन कैसे याद रखोगे, नई नवेली दुल्हन जो है अपने पति जी को क्या बोलेंगे, नाम से तो नहीं बुलाएंगे, है ना, ओ रमेश इधर आओ, ओ दिनेश इधर आओ, अरे नाम से वो मत कर, चक नहीं बोल रहा हूँ, नाम, नाम के वाइज नहीं बोल रहा हूँ, मतलब ऐसे बुलाते हैं, ऐसे बुला सकते हैं क्या, नहीं नहीं बोली दुल्हन, ए जी इधर आइए, समझ में। तो देखिए, है ना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं अपने को यहाँ पर मिलेगी, है ना। देखिए प्यूरिन जो है एडिनिन और ग्वानिन, पायरिमिडिन जो है आपका जो है थायमिन साइटोसिन और यूरेसिल से मिलकर बनता है। ठीक है, चलिए, तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला आपस में कैसे जुड़ेंगी, है ना, है ना। एडिनिन के साथ कौन जुड़ता है हमेशा? थाइमिन कैसे जुड़ता है? डबल बॉन्ड से। ग्वानिन के साथ साइटोसिन हमेशा कैसे जुड़ता है? ट्रिपल बॉन्ड से, है ना। तो जस्ट हमारे बाजू में PG COLLEGE है, तो अनिल तिवारी नामक जो भी बच्चा है वो कहाँ पढ़ रहा है? गवर्नमेंट कॉलेज में, जीसी, जीसी में पढ़ रहा है। ठीक है, चलिए, तो देखिए जैसे क्षारक ब्यूटीन और, अ, पायरिमिडिन की प्रकृति होते हैं। ठीक है, तो, अ, प्यूरिन है ना, ये ब्यूटीन नहीं है, प्यूरिन है। ठीक है, क्षारक क्या हो सकते हैं? प्यूरिन और पायरिमिडिन के प्रकृति के हो सकते हैं। चलिए ठीक है, चौथा चीज है नाइट्रोजनी क्षार, है ना, प्यूरिन और क्या होते हैं? पायरिमिडिन के होते हैं। मतलब नाइट्रोजनी क्षार क्या हो सकते हैं भाई? प्यूरिन और पायरिमिडिन सकते हैं। ठीक है, इस प्रकृति के हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सारी चीज़ें जो हैं आपको मैंने पहले ही बता दिया है, है ना, इस पर घबराने वाली बात नहीं है, है ना। आप जो है एक बार फिर से रिवर्स करके देखेंगे, है ना, तो फिर से चीज़ें जो आपको समझ आएगी। प्रत्येक डीएनए के अणु में प्यूरिन और पायरिमिडिन का अनुपात बराबर होता है। देखो प्रत्येक डीएनए अणु में प्यूरिन और पायरिमिडिन आपस में बराबर होते हैं। ये जो है चार गाफ, चार गाफ का नियम का पहला है कि प्यूरिन सदैव पायरिमिडिन के क्या होते हैं? बराबर होते हैं, पहला। दूसरा रूल जो है, दूसरा रूल होता है, है ना, प्रत्येक प्यूरिन के साथ एक पायरिमिडिन किससे जुड़ा होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ जुड़ता है। देखो प्यूरिन में क्या क्या हो सकते हैं? प्यूरिन में एजी है ना, एडिनिन और ग्वानिन। तो एडिनिन हमेशा किसके साथ जुड़ता है? थाइमिन के साथ जुड़ता है डबल बॉन्ड से, और ग्वानिन जो है साइटोसिन के साथ हमेशा ट्रिपल बॉन्ड से, हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ता है। हो गया, बात यहाँ तक खत्म हुई। चलिए उसके बाद जो है प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड का न्यूक्लियोटाइड आपस में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से जुड़ा होता है। ये भी मैंने बताया था कि प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड का जो लड़ी है वो न्यूक्लियोटाइड जो है आपस में कैसे जुड़ेंगे? फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से जुड़ेंगे। दो नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, जैसे मान के चलिए ये जो आपस में जो है नाइट्रोजनस बेसेस जो है कैसे जुड़ रहे हैं, है ना, फॉस्फो डाइएस्टर बॉन्ड के माध्यम से जुड़ रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
यही है, इसकी बात कर रहे हैं, ये है, है ना, ये है ना, ये फास्फोरस है, इधर पर एस्टर बॉन्ड है। कितने फास्फोरस है? एक फास्फोरस है, फॉस्फो, कितने एस्टर हैं? Di ester, phosphodiester bond, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार जो है इसकी संरचना के बारे में इतनी हम बातें कर सकते हैं। और भी जितनी सारी चीज़ें मैंने डायग्राम पे लिखा है वही सारी चीज़ें जो हैं इसको जो है वर्णन किया गया है सारी चीज़ों का, ठीक है। तो जो है डीएनए का द्विगुणन की क्रियाविधि को सचित्र समझाइए या डीएनए प्रतिकरण की क्रियाविधि लिखिए, अनुवांशिक पदार्थ का द्विगुणन किस प्रकार होता है ये बताइए, अथवा डीएनए द्विगुणन की अर्धसंरक्षी विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। देखिए बेटा ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डीएनए रेप्लिकेशन के नाम से जाना जाता है, डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए द्विगुणन, ठीक है। तो डीएनए द्विगुणन के नाम से है, ठीक है। तो इसकी प्रक्रिया के बारे में पूछ रहा है, क्या डीएनए, ये क्वेश्चन जो है अच्छा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ही इतना बड़ा स्टेटमेंट जो है डीएनए जो रेप्लिकेशन है एक अर्धसंरक्षी प्रक्रिया होती है, विधि होती है, इसको सिद्ध करना है तो ये चीज़ें जो है ncert पर जो दी गई है, और ये डायरेक्ट क्वेश्चंस आता है NEET पर, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस NEET पर आता है। जब मैं NEET के बेसिस पे सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा तब हम लोग वहाँ पर चीज़ें देखेंगे, है ना, ncert बेस्ड जो है किस तरह की चीज़ें वहाँ पर दिख रही है। छत्तीसगढ़ में 2020 में सेट ए बी सी, है ना, कोरोना काल के दौरान आया था, ठीक है, है ना। चलिए तो इसको हम लोग देखते हैं डीएनए द्विगुणन, ठीक है। एक सेंट्रल डोगमा होता है, है ना, जिसमें क्या होता है, जब डीएनए से, है ना, डीएनए का निर्माण होता है, हूबहू डीएनए जो है अपने ही जैसा जो है कॉपी करके प्रतिकृति करके सेम अपने जैसा डीएनए बना दे, ठीक है। डीएनए से जब एमआरएनए का निर्माण होता है, है ना, तो इस प्रकार का जो प्रक्रिया है उसको क्या कहते हैं, अनुलेखन। अनुलेखन क्या बोलते हैं, अनुलेखन। जब एमआरएनए से प्रोटीन का निर्माण हो रहा है, प्रोटीन संश्लेषण, संश्लेषण हो रहा है, प्रोटीन का संश्लेषण हो रहा है, तो इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं अनुलिपिकरण। देखो इसको इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, अनुलिपिकरण, ट्रांसलेशन, ठीक है। और डीएनए से डीएनए का जो है इसको बोलते हैं डीएनए द्विगुणन या फिर डीएनए प्रतिकृतिकरण, है ना। इसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में डीएनए रेप्लिकेशन, ठीक है। यह इतनी सारी चीजें जो हैं यहाँ पर जो है अपने को देखने को मिलेगी, है ना। तो हमको क्या सिद्ध करना है कि ये डीएनए से जब डीएनए बन रहा है तो जस्ट वैसा ही कॉपी हो रहा है, तो क्या यह प्रक्रिया अर्धसंरक्षी है? हाँ बिल्कुल अर्धसंरक्षी है, है ना। और बेटा इसको लिख लेंगे, है ना। अब जैसे हम लोग बात करते हैं, ये क्वेश्चन तो ये आया है, है ना, और आया है कि अनुवांशिक पदार्थ का द्विगुणन किस प्रकार होता है, डीएनए प्रतिकरण की प्रतिकृतिकरण की क्रियाविधि लिखिए और डीएनए द्विगुणन की क्रियाविधि को सचित्र समझाइए, ठीक है। इतनी सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर। तो सबसे पहले जो है देखते हैं कि बोलना क्या चाहता है ये, है ना। इसमें कवि क्या बोलना चाह रहा है कि डीएनए पदार्थ का द्विगुणन या प्रतिकृतिकरण। तो डीएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है, DNA is a genetic material. इसको हर्षे एंड चेस ने बताया था 2023 NEET 2023 का ये एक क्वेश्चन है कि डीएनए इज जेनेटिक मटेरियल किसने बताया था? ये जो हर्षे एंड चेस नामक वैज्ञानिक थे उन्होंने बताया था, ठीक है। चलिए अब डीएनए एक जेनेटिक मटेरियल है, ये वाली बात आई तो मैंने बता दिया कि NEET 2023 में क्वेश्चन आया था। तो डीएनए का प्रतिकृतिकरण, डीएनए रेप्लिकेशन। तो डीएनए अनुवांशिक पदार्थ डीएनए के संश्लेषण या द्विगुणन को डीएनए का प्रतिकरण कहते हैं, मैंने बताया था, है ना। डीएनए से जब डीएनए एक नया डीएनए बनता है तो इस प्रकार का जो प्रक्रिया है वो डीएनए रेप्लिकेशन कहलाता है। डीएनए का संश्लेषण इंटरफेज के एस चरण में, एस स्टेज में, एस फेज में होता है, है ना। तो डीएनए जो होता है वो कैसे बनता है? वो सेल साइकिल, कोशिका सेल साइकिल, कोशिका चक्र, सेल विभाजन, ये कौन से फेज में होता है? वो भी इंटर फेज में, एस फेज में यह होता है। ये क्वेश्चन भी 2023 का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन 2023 का क्वेश्चन है, NEET का, ठीक है, NEET, ठीक है। यह एस फेज वाला जो क्वेश्चन है ये भी NEET 2023 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी है। तो सबसे पहले हम लोग क्या बताए, डीएनए रेप्लिकेशन क्या होता है, तो बता देना भैया, डीएनए से नया डीएनए का जो निर्माण होता है वह क्या कहलाता है, रेप्लिकेशन कहलाता है, डीएनए रेप्लिकेशन कहलाता है। और यह किस फेज में होता है, यह सेल साइकिल के, है ना, कोशिका चक्र के इंटरफेस के एस फेज में होता है, या फिर आप ऐसा बोलेंगे सेल साइकिल के एस फेज में होता है, ठीक है। दूसरा चीज है कि अर्धसंरक्षी विधि जो होता है वो कौन बताया, अगेन जो है वॉटसन एंड क्रिक ने ही बताया है। वॉटसन और क्रिक नाम के एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने बताया कि यह अर्धसंरक्षी विधि है। जो रेप्लिकेशन की जो विधि है वो क्या है, सेमी कंजर्वेटिव, अर्ध संरक्षी, क्या है, अर्ध संरक्षी विधि है, ठीक है। चलिए, तो किसने बताया, वॉटसन और क्रिक ने। कौन से नामक वैज्ञानिक ने, वॉटसन एंड क्रिक। देखिए बेटा मैं इंग्लिश में लिख दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। आप इसको वॉटसन एंड क्रिक लिख दो, एंड क्रिक लिख दीजिए। चलिए, है ना। तो सेमी कंजर्वेटिव मेथड के बारे बारे में बताया। इस विधि में द्विगुणन से निर्मित डीएनए की एक श्रृंखला नई और दूसरी क्या होती है, पुरानी होती है। तो अर्धसंरक्षी का यह मतलब होता है एक जो होती है पहले के जैसा ही होती है, मतलब पैतृक स्ट्रैंड के जैसे ही होती है। पैतृक, जैसे पैतृक स्ट्रैंड होता है ना, है ना, तो पैतृक पीढ़ी के जैसे ही एक स्ट्रैंड होगी और दूसरी जो होती है क्या है, नई स्ट्रैंड बनेगी। जैसे मान के चलिए ये जो है पैतृक स्ट्रैंड है, three dash to five dash. अब देखिए इस पर जो है आपका किस टाइप का बनेगा, जो आ, जो नया स्ट्रैंड है वो कैसे बनेगा। ये जो है डैश डैश लिखा हूँ वो आपका नया स्ट्रैंड है, five dash to three dash. तो है ना भाई, ये अर्धसंरक्षी हुआ ना, या पूरा का पूरा जो है पेरेंट्स के जैसे बन पाया क्या, नहीं बन पाया, है ना, ठीक है। इसमें एक जो है पेरेंट्स का जैसा हुआ और एक जो है नया स्ट्रैंड बन गया, बिल्कुल नया का नया, ठीक है। चलिए, अब देखिए इस पे बात करते हैं, क्योंकि डीएनए अणु की दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का संश्लेषण होता है, है ना, तथा दूसरी श्रृंखला जो होते हैं मूल डीएनए से प्राप्त होती है, पैतृक श्रृंखला से प्राप्त होती है। चलिए ठीक है, तो इसमें समझने वाली बात है, सीधा सीधा बोलो कि सीधा सीधा आपको सबसे पहले लिखना है डीएनए रेप्लिकेशन क्या होता है। तो डीएनए रेप्लिकेशन क्या होता है इसके बारे में हमको सीधा सीधा लिखना है। डीएनए रेप्लिकेशन जो होता है क्या होता है, डीएनए से नया डीएनए का निर्माण जो होता है डीएनए रेप्लिकेशन कहलाता है। डीएनए जो है का रेप्लिकेशन जो है कोशिका जो चक्र होता है, सेल साइकिल होता है, उसके एस फेज में होता है इसका निर्माण, ये सारी प्रक्रियाएं, ठीक है। दूसरा चीज होता है कि वॉटसन और क्रिक ने यह बताया कि डीएनए रेप्लिकेशन एक अर्धसंरक्षी अभिक्रिया है या अर्धसंरक्षी प्रक्रिया है, क्योंकि इसमें जो डीएनए जो होता है, नया डीएनए जो, जो भी नया डीएनए जब बनता है एक पैतृक जो पीढ़ी से बनता है, एक, एक जो है पूरा का पूरा पैतृक पीढ़ी से एक स्ट्रैंड बनता है और दूसरा नया स्ट्रैंड जो है पूर्णतः नया होता है। तो इस प्रकार जो है क्या होता है, एक पैतृक वाला होगा और एक न्यू वाला होगा, है ना, नया स्ट्रैंड जो बना है, ठीक है। तो ये जो है इस कारण अर्धसंरक्षी बोलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है इसमें, बहुत बड़ा रॉकेट रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। चलिए इसमें देखिए बात देखिए, डीएनए द्विगुणन, डीएनए द्विगुणन और प्रतिकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित चरणों में पूर्ण होती है। इस चीज को भी हमको डायग्राम के माध्यम से समझना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग पहले देखते हैं, यहाँ पर बात करते हैं, सीधा डायग्राम पे आते हैं। ये वाली प्रक्रिया है, है ना। देखिए ये डीएनए का स्ट्रैंड है, ठीक है। देखिए कैसे, ये five dash to three dash है ना, three dash to five dash, ठीक है, ये दो स्ट्रैंड है, ठीक है। अब देखिए इस पर क्या होता है, डीएनए जो है आपस में आपस में गूंथी हुई रहती है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो इसको कैसे किया जाए, इसको तरीके से जो है इसकी उलझन को हम लोग कैसे कम करें, अनट्विस्ट करें। जैसे कि बहुत ज़्यादा गूंथा हुआ होता है, अगर कोई रस्सी बहुत गूंथी हुई है तो उसको कैसे निकालेंगे, है ना। तो दो ल-, अगर दो लड़ियां हैं तो उसको दो लड़ियों को सेपरेट करके हम लोग निकालने का कोशिश करते हैं। तो बिल्कुल जो है यहाँ पर जो है क्या होता है कि इस डीएनए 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 के खंड पर एक ऐसा जगह होता है जहाँ पर जो है क्या होता है, है ना, एक एंजाइम होता है जिसको डीएनए हेलिकेस के नाम से जानते हैं। वो डीएनए हेलिकेस जो होता है वह जो है डीएनए के एक बिंदु पर जाकर जुड़ जाता है, है ना, और वहाँ पर क्या करता है, दोनों लड़ियों को आपस में कैसे करता है, दूर करने का प्रयास करता है, ठीक है। और दूर करने का प्रयास करने के दौरान जो होता है वहाँ पर एक हेलिकल, ये हेलिकेज जो है एक फॉर्क जैसा निर्माण करता है, बिल्कुल ऐसे इस तरीके का फॉर्क, ठीक है, है ना, ऐसा ये डीएनए डीएनए फॉर्क का निर्माण करता है, है ना। जैसे ये five dash to three dash है, three dash to five dash है, ठीक है। चलिए तो देखिए इस स्ट्रक्चर में तो सबसे पहले कौन सा एंजाइम आता है, डीएनए हेलिकेज। वो क्या करता है, डीएनए की श्रृंखला को आपस में जो गुथी हुई है उसको क्या करता है, अनट्विस्ट करता है, है ना, खोलने का काम करता है। और क्या बनाता है, डीएनए फॉर्क, डीएनए फॉर्क, है ना, डीएनए फॉर्क का निर्माण करता है, ठीक है। यहाँ पर जो है आरएनए का एक छोटा सा टुकड़ा जिसको बोलते हैं आरएनए प्राइमर, आरएनए का टुकड़ा। तो आरएनए का जो टुकड़ा होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आरएनए प्राइमर। और आरएनए प्राइमर है ना, और एक प्रोटीन आपस में मिल जाते हैं, है ना, जिसको SSB protein, single binding protein बोलते हैं या डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ से चीज़ें हमारी स्टार्ट होती हैं। जैसे कि हम लोग बात करते हैं direction of movement of replication for helicase, वो कैसे, हेलिकेज कौन सा, यही डीएनए हेलिकेज की बात करता है। कैसे डायरेक्शन होता है, ये हेलिकेज एंजाइम जो होता है देखिए, है ना, यह क्या करता है, दोनों के बीच की अनट्विस्टिंग करता है। अगेन जो होता है यहाँ पर डीएनए का जो टुकड़ा होता है, डीएनए का छोटा सा टुकड़ा होता है, है ना, है ना। अब ये डीएनए का जो टुकड़ा है वो डीएनए टेम्पलेट कहलाता है, डीएनए टेम्पलेट टेम्पलेट कहलाता है। यही डीएनए टेम्पलेट से जो है अभिक्रियाएं जो है, ये प्रक्रिया है रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले जो है इतना सारा चीज़ अपने को नहीं बनाना है, है ना, सारी चीज़ें जो हैं बस एक जो है इस तरीके से एक फॉर्क बनाइए, फॉर्क बनाने मतलब ऐसा स्ट्रक्चर बनाइए, है ना, five dash to three dash, three dash to five dash, है ना। अगेन यहाँ पर डीएनए हेलिकेज नाम का वैज्ञानिक, डीएनए हेलिकेज नाम का एंजाइम्स जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट करता है, जो इसको अनवाइंडिंग करता है, इसको डीएनए स्ट्रैंड को अनवाइंडिंग करता है और क्या बनाता है, डीएनए फॉर्क का निर्माण करता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर टेम्पलेट जो है, यह पार्ट जो है डीएनए टेम्पलेट कहलाता है, डीएनए टेम्पलेट।
डीएनए टेम्पलेट, टेम्पलेट कहलाता है। ठीक है, अब जो है ये प्रक्रिया जो है आगे कैसे बढ़ेगी, एक एंजाइम होता है जिसका डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, तो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम की उपस्थिति में जो है यहाँ से जो है, अ, डी, आरएनए डीएनए टेम्पलेट पर जो है श्रृंखलाएँ जो है, जब डीएनए का जो निर्माण जो है सतत रूप से हो रहा है बिना किसी रुकावट के, है ना, तो ऐसा स्ट्रैंड जो होता है वो क्या कहलाता है, लीडिंग स्ट्रैंड कहलाता है, लीडिंग स्ट्रैंड। और जिस स्ट्रैंड पर डीएनए का निर्माण जो है रुक रुक के हो रहा है, कैसा हो रहा है, रुक रुक के हो रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं लैगिंग स्ट्रैंड। क्या बोलते हैं, लैगिंग स्ट्रैंड। ठीक है, फिर से समझिए, डीएनए हेलिकेज नामक वैज्ञानिक, डीएनए हेलिकेज नामक एंजाइम आता है। वैज्ञानिक कौन है, वॉटसन एंड क्रिक। तो वो एंजाइम्स क्या करते हैं, है ना, वो दोनों स्ट्रैंड के बीच का ट्विस्टिंग को क्या करते हैं, अनट्विस्ट करने का काम करते हैं और क्या बनाते हैं, डीएनए फॉर्क का निर्माण करते हैं। ठीक है, जिस स्ट्रैंड पर, है ना, डीएनए का एक छोटा सा स्ट्रैंड, है ना, जो पैतृक डीएनए से अपने को मिलता है, उसको डीएनए टेम्पलेट बोलते हैं और डीएनए टेम्पलेट के ही माध्यम से जो है ये प्रोसेस आगे होती है। तो एक ऐसा स्ट्रैंड जहाँ पर डीएनए जो है कंटिन्यूअसली फॉर्म हो रही है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीडिंग स्ट्रैंड। ठीक है, या फिर उसको हम लोग बोलते हैं कंटिन्यूअस स्ट्रैंड या फिर निरंतर लड़ी। और जहाँ पर जो है डीएनए रुक रुक के बन रही है, उस प्रकार के जो स्ट्रैंड को हम लोग बोलते हैं लैगिंग स्ट्रैंड, जहाँ लैग मतलब लैग आना, ठीक है, रुक रुक के, ठीक है, इस कारण इसको डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो जब डीएनए का निर्माण होगा वो कैसे होगा, कौन से एंजाइम्स के उपस्थिति में होगा, डीएनए पॉलीमरेज। कौन से एंजाइम्स की उपस्थिति में होगा, DNA polymerase, DNA polymerase enzyme की उपस्थिति में होगा। वो भी कौन सा पॉलीमरेज, तीन, है ना, DNA polymerase one, DNA polymerase two, DNA polymerase three, ठीक है, है ना। तो यहाँ पर जो है डीएनए पॉलीमरेज थ्री है। अगेन जो एक ऐसी स्थिति आएगी जहाँ पर जो है यह जो आरएनए प्राइमर जो है, है ना, वो क्या होता है, बाहर निकल जाता है और उसके कारण जो है नया स्ट्रैंड जो है बन नहीं पाता। ठीक है, वहाँ पर जो है नया स्ट्रैंड बनने का डीएनए स्ट्रैंड जो बनता है वो कैसा हो जाता है, रुक जाता है। तो वहाँ पर जो रुक जाता है तो एक फ्रैगमेंट का निर्माण होता है, है ना, जहाँ पर डीएनए बनना रुक गया उसी को लोग बोलते हैं ओकाजाकी फ्रैगमेंट, ओकाजाकी फ्रैगमेंट। ठीक है, और इस जो खाली स्थान है उसको जोड़ने के लिए जो है एक एंजाइम्स आता है जिसको नाम है डीएनए लाइगेज। तो डीएनए लाइगेज एंजाइम की उपस्थिति में ये जो होता है आपस में जुड़ जाते हैं। कौन से? जहाँ पर जो है खाली स्थान है, फ्रैगमेंट है, ओकाजाकी फ्रैगमेंट। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है हम लोग एक बार और देख लेते हैं कि ये बोलना क्या चाहता है। तो जब फिर से हम लोग देखेंगे तो इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। चलिए, यहाँ तक है पहला, पहला स्टेज। सर्वप्रथम डीएनए गायरेज हाइड्रोजन बंधों को तोड़कर, है ना, डीएनए के दोनों सूत्रों का अकुंडलन कर देता है। ठीक है, तो हम लोग जो है डीएनए गायरेज, डीएनए हेलिकेज, तो डीएनए हेलिकेज एंजाइम जो होता है वो क्या करता है, है ना, डीएनए का दोनों जो स्ट्रैंड होते हैं उसमें उपस्थित हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं उसको तोड़ देते हैं और क्या करते हैं, अकुंडलन, मतलब कि अनट्विस्ट करता है, अनट्विस्टेड करता है, अकुंडलन करता है। ठीक है, ये पहला चीज है, ये डीएनए हेलिकेज एंजाइम याद रखना। ठीक है, दूसरा डीएनए नए स्ट्रैंड के निर्माण हेतु एक आरएनए प्राइमर का निर्माण आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम द्वारा करता है। ठीक है, यहाँ पर हम लोग कैसे देखे थे, देखिए इस तरीके से, three dash to five dash, five dash to three dash. ठीक है, ये इस वाले region A T G C A T G. ठीक है, अब यहाँ पर जो है एक आरएनए का टुकड़ा है, है ना, ये आरएनए का टुकड़ा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आरएनए प्राइमर। आरएनए प्राइमर का निर्माण कैसे हुआ, आरएनए पॉलीमरेज से आरएनए प्राइमर का निर्माण हुआ। और इसको अनट्विस्टिंग कौन किया भाई, है ना, अकुंडलन कौन किया, डीएनए हेलिकेज। कौन किया, डीएनए हेलिकेज। ठीक है, अब देखिए डीएनए के नए स्ट्रैंड के निर्माण हेतु आरएनए का प्राइमर का निर्माण किया गया, आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम द्वारा किया गया। अगेन यह आरएनए प्राइमर डीएनए के, यह आरएनए प्राइमर डीएनए के थ्री डैश है ना, थ्री डैश पर डीएनए पॉलीमरेज की सहायता से डीएनए के छोटे छोटे खंडों का, है ना, डीएनए के छोटे छोटे खंडों का निर्माण फाइव डैश टू थ्री डैश की दिशा में करता है। इन खंडों को ओकाजाकी खंड कहते हैं। देखिए तो आरएनए प्राइमर जो है डीएनए के थ्री डैश फोर पर, है ना, डीएनए का डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के सहायता से डीएनए के छोटे छोटे खंडों का निर्माण करता है। तो देखिए क्या होता है जब, है ना, जब इसका ऑपोजिट कैसा बनेगा, नया डीएनए कैसा होगा, जब नया डीएनए की बात करें three dash to five dash, ठीक है। तो यहाँ पर जो है किस तरीके से जो बनेगा, sorry five dash to dash, ये कैसे बनेगा इसको हम लोग एक बार देख लेते हैं। जो नया स्ट्रैंड जो बना है, है ना, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम की उपस्थिति में, वो कैसा होगा आपका फाइव डैश टू थ्री डैश में, है ना। और अगर जो है इसमें जो है रुक रुक के निर्माण होगा तो इस प्रकार का जो है वहाँ पर खंड खंड बनेंगे, जैसे रुक रुक के, बिल्कुल रुक रुक के, है ना। ये जो खंड होता है इसी को हम लोग बोलते हैं ओकाजाकी खंड, ठीक है। और इस प्रकार का जो स्ट्रैंड है इसको हम क्या बोलते हैं, अनिरंतर लड़ी, अनिरंतर लड़ी, है ना, डिसकंटिन्यूअस लड़ी, ठीक है। और जहां पर कंटिन्यू निर्माण हो रहा है डीएनए का, इस प्रकार का जो है, है ना, किसकी उपस्थिति में, डीएनए पॉलीमरेज, डीएनए पॉलीमरेज की उपस्थिति में ये सारे के सारे जो हैं कैसे होंगे, लगातार होंगे, ठीक है, है ना। डीएनए का निर्माण जो है लगातार होगा, इसको बोलते हैं निरंतर लड़ी। क्या बोलेंगे, निरंतर लड़ी, ठीक है। चलिए ओकाजाकी फ्रेगमेंट समझ में आया, ठीक है। फिर इसके बाद जो होता है डीएनए खंडों के निर्माण पूर्ण हो जाने के पश्चात डीएनए पॉलीमरेज आरएनए प्राइमर को विघटित कर देता है। जो आरएनए प्राइमर के माध्यम से जो है नया डीएनए का स्ट्रैंड बना तो विघटित कर देता है डीएनए पॉलीमरेज। और अब डीएनए लाइगेज जो होता है इन खंडों को, मैंने बताया था ना कि जो बचे हुए खंड थे, है ना, जो इस प्रकार से ऐसे है ना, या बीच में जो है ऐसे खंड बने, इसको ओकाजाकी फ्रेगमेंट। इसको जोड़ने के लिए कौन आया? डीएनए लाइगेज। डीएनए लाइगेज नामक एंजाइम के माध्यम से जो कहता है ये डीएनए खंड जो होते हैं कैसे होते हैं, आपस में फास्फोडाइस्टर बॉन्डों के द्वारा जोड़ दिए जाते हैं, है ना। फास्फोडाइस्टर बॉन्ड जैसे बताया था ना मैंने, है ना, दो नाइट्रोजनस बेस के बीच में एक ही लड़ी में दो नाइट्रोजनस बेस के बीच का जो दूरी होता है, है ना, 3.4 एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है, उसके बीच का जो है कौन से बंधों से जुड़ा होता है वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से। इस प्रकार के डीएनए के प्रत्येक पुराने सूत्र पर एक नए सूत्रों का निर्माण होता है। जैसे इस पर नए सूत्र का निर्माण हुआ है, इस पर नए सूत्र का निर्माण हुआ है। ओकाजाकी खंड जो है three dash to five dash, है ना, five dash to three dash, three dash to five dash ऐसे बनेगा। जैसे हम लोग मान के चलिए ये three dash to five dash है जो पेरेंट है, पेरेंटल जो है पैतृक स्ट्रैंड, तो ये जो हमको कैसा बनेगा five dash to three dash. ये five dash to three dash है पेरेंटल, तो इसका ऑपोजिट कैसा बनेगा, संपूरकता के ध्यान में रखते हुए, कॉम्प्लीमेंट्री को ध्यान में रखते हुए three dash to five dash. चलिए अगेन तो इसके बारे में एक बार हम लोग और चर्चा करेंगे और सारी प्रक्रिया को जो है लोग ncert से समझने का कोशिश करेंगे, ठीक है। ये एक बार इसको आप देख सकते हैं। और डायग्राम जो है, डायग्राम जो है, ये डायग्राम बहुत ही ज़रूरी है। ऐसा डायग्राम आप बना देंगे और इस डायग्राम को जो है मैंने बता चुका है कि किसको लैगिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, किसको लीडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं। जहाँ डीएनए लगातार बन रहा है उसको लीडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, जहाँ डीएनए जो है टूट टूट के बन रहा है वहाँ पर फ्रैगमेंट बन जाता है, खंड बन जाता है, उसको ओकाजाकी फ्रैगमेंट बोलते हैं, है ना। और उस स्ट्रैंड को हम लोग कैसे बोलते हैं, है ना, डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड या लैगिंग स्ट्रैंड के नाम से भी जानते हैं। अगेन जो है यहाँ पर जो है क्या बनता है, नया क्या बनेगा, जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को जोड़ेगा, है ना, दोनों ओकाजाकी फ्रेगमेंट जो है फ्रेगमेंट बन गए हैं उसको आपस में जोड़ने का काम करेगा, जो है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को आपस में जोड़ने का काम करेगा डीएनए लाइगेज एंजाइम, ठीक है। और स्टार्ट कैसे करेगा, अनट्विस्टिंग कौन करेगा, अकुंडलन कौन करेगा, डीएनए हेलिकेज एंजाइम, ठीक है। आरएनए का टुकड़ा से जो ये प्रोसेस नया डीएनए बनने का निर्माण शुरू होगा, उस आरएनए के टुकड़े को हम लोग क्या बोलेंगे, आरएनए प्राइमर। और ये आरएनए प्राइमर जो है किससे बना, आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम की उपस्थिति में बनता है, ठीक है। और जो नया डीएनए स्ट्रैंड बनता है वो कौन से एंजाइम की उपस्थिति में बनता है, डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है। यह सारी जो है इतनी सारी प्रक्रियाएं हैं डीएनए प्रतिक्रिया कहलाती है, ठीक है। तो इसको हम लोग धीरे धीरे सारी चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है।